सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि ढोलक पर दोनों हाथों को तैयार किस तरीके से करना है, कॉम्बिनेशन कैसे बनाना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं स्टार्टिंग से बोलता हूँ कि हाथों में फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए, एक सॉफ्टनेस चाहिए, लचक चाहिए, वो कैसे लानी है उसके लिए एक्सरसाइजेस बताऊंगा। एक एक्सरसाइज जो ढोलक पे, जिसमें तिट भी होगा, तिरकिट भी होगा, किट भी होगा, मेन मेन बोल होंगे, एक ही कॉम्पोजिशन को आप प्रैक्टिस करेंगे तो मल्टीपल चीज़ें आपकी तैयार होगी, वो बताऊंगा। साथ ही साथ हाथों की एक्सरसाइज जिससे आपके हाथों में फ्लेक्सिबिलिटी आएगी और ज़्यादा लचक आएगी, हाथों में वजन आएगा ढोलक बजाते हुए। बहुत ज़रूरी वीडियो, ध्यान से पूरी देखते रहिएगा। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग ये देखिए कि हाथों में फ्लेक्सिबिलिटी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब भी हम ढोलक प्ले करते हैं तो देखिए कि ऑलवेज कलाई के आगे काम होता है सारा। ये वाला हाथ देखिए, अगर मैंने हाथ पकड़ा है, अपनी बाजू पकड़ी है, फिर भी इजीली प्ले हो रहा है, क्योंकि कलाई से आगे हाथ घूम रहा है, उससे पीछे कुछ नहीं हो रहा। ठीक, तो ये कलाई में सॉफ्टनेस, सॉरी फ्लेक्सिबिलिटी, हाथ में फ्लेक्सिबिलिटी लाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको कुछ एक दो एक्सरसाइजेस करनी है। ठीक है, एक तो बहुत सिंपल है, हाथों को ऐसे खोला एंड then बंद किया, फिर दोबारा खोला। अब ये करते हुए आप लोगों को ये ऑब्जर्व करना है कि आपने ये हाथ हार्ड करके जोर लगा के नहीं, आपने यहां पे आंखें बंद करके इवन ऑब्जर्व करना है कि आप जब हाथ बंद कर रहे हो तो जोर नहीं लगा रहे हो, बिल्कुल सॉफ्टली हाथ बंद कर रहे हो एंड सॉफ्टली हाथ ओपन कर रहे हो। इसकी जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके हाथों में कंट्रोल आएगा, क्योंकि स्टार्टिंग में आप ऑटोमेटिकली जोर लगेगा। तो धीरे धीरे आप सोचोगे कि इसमें इसको you know effortlessly कैसे करना है, बिल्कुल बिना जोर लगाए, बिल्कुल ढीले हाथ से। तो धीरे धीरे हमारे माइंड में ये चीज़, मैं बोलता हूँ सॉफ्ट बजाइए, सॉफ्ट बजाइए, हाथ सॉफ्ट रखिए, ढीला रखिए, तो वो ढीलेपन का समझ नहीं आता, ऑटोमेटिकली हाथ टाइट हो जाता है। तो यहाँ पे आपके हाथों और माइंड का कनेक्शन बनेगा। जब आप ये प्रैक्टिस करते रहेंगे, एक्सरसाइज करते रहेंगे, धीरे धीरे समझेंगे आप कि अच्छा ऐसे सॉफ्ट है हाथ, ढीला है बिल्कुल, और जब मैं इसको टाइट कर रहा हूं तब भी आपके माइंड को पता चलेगा। तो ये एक्सरसाइज करनी है आपको डेली। ढोलक बजाने से पहले कुछ सेकंड कर लीजिए, ढोलक बजाने के बाद कुछ सेकंड्स कर लीजिए। इसके बाद कलाई, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कलाई का यूज नहीं करते दोनों साइड, और कलाई का ही यूज है ढोलक में। तो क्या करना है आपको, ऐसे हाथ सीधा करके ये, और ये तो योगा वोगा में सिखाते हैं, ठीक है, और क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज आपने इसको मूव करना है, और मूव करते हुए भी आपने ऑब्जर्व करना है, ठीक है। इससे आपके यहां कलाई में लचक आएगी, जिससे कि आप पूरा हाथ बजाने की मतलब पूरा ये एल्बो शोल्डर ये यूज करने की बजाय धीरे धीरे कलाई यूज करने लग जाएंगे। और जैसे कि थपकी ले लो, इसमें सारा काम ही कलाई का है और बहुत सारे लोगों की थपकी क्लियर नहीं आती है, यही रीजन होता है। ये दो एक्सरसाइजेज आप कीजिए ढोलक बजाने से पहले, ढोलक बजाने का कभी भी एक दो टाइम कर लीजिए, आप धीरे धीरे अपने हाथों को समझने लग जाएंगे, माइंड के साथ कॉम्बिनेशन बनने लग जाएगा। अच्छा गाइस, आगे बढ़ने से पहले किसी ने अभी तक मेरे व्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर करिए ज़रूर। वहाँ पे व्लॉग आते हैं अच्छे अच्छे, यूजुअली मॉर्निंग में आठ बजे, तो जाके फॉलो कीजिए, सपोर्ट कीजिए, डेली व्लॉग्स देखिए। I need your support. जो लोग देखना चाहते हैं, फॉलो करना चाहते हैं, सपोर्ट करना चाहते हैं, प्लीज़ वहाँ जाइए Anuj lodhi व्लॉग्स पे। और किसी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। चार लाख पचास हज़ार सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, सिर्फ पचास हज़ार सब्सक्राइबर्स की बात है। पाँच लाख सब्सक्राइबर्स पे हम लोग गिव अवे कर रहे हैं। एक बहुत अच्छी खासी क्वालिटी ढोलक आप में से किसी एक सब्सक्राइबर को मैं गिफ्ट करने वाला हूं, तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए नीचे अगर अभी तक नहीं किया, और लाइक करके अटेंडेंस ज़रूर लगा दीजिए इस वीडियो क्योंकि अच्छी लग रही है आपको। कॉम्पोजिशन पे आते हैं। दोनों हाथों का कॉम्बिनेशन बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मैं ऑलवेज बोलता हूं कि स्लो बजाइए, स्लो बजाइए, स्लो बजाइए। अब स्लो कैसे बजाना है वो अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो की है, ठीक है, जिसमें वो बोला था कि एक दिन में ढोलक सीखने का तरीका समझें, ठीक है, जिसमें कि बहुत सारे लोग बोल रहे थे सर एक दिन में कहाँ सीखी जाती है ढोलक, ये तो इतने लोग तो सालों लगा देते हैं। अरे मैं बचपन से बजा रहा हूँ, सीख रहा हूँ, तब भी अभी जाके परफेक्ट कोई नहीं है, कुछ नहीं आता अभी, जितना थोड़ा आता है वही आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। पर तरीका पता है ना कि तैयारी कैसे करनी है, वो तैयारी करने का ही तरीका उस वीडियो में बताया है, देख लीजिएगा जाकर, वैसे देखी ही होगी आप लोगों ने। चलिए कॉम्पोजिशन पे आते हैं। कॉम्पोजिशन है ये जिसमें तिट तिरकट कट ये सारे बोल आ रहे हैं। उससे पहले मैं बताना चाहूंगा आप लोगों को कि ये हाथ में छल्ला पहनकर ये उंगली और छल्ले का आपने प्रैक्टिस करनी है। इसमें देखिए कलाई का यूज हो रहा है तो आपको समझ आएगा। यहां ऑब्जर्व कीजिए, आपकी आपकी कलाई ही सिर्फ मूव हो रही है, पूरा हाथ मूव हो रहा है। हाथ बिल्कुल ढीला रखकर इसकी प्रैक्टिस कीजिए, आपको थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी का भी अंदाजा होगा, कलाई की रिस्ट की मूवमेंट का भी अंदाजा होगा, इसकी कीजिए प्रैक्टिस, ठीक है। दूसरे साइड बेस पे जो मैं आपको लोगों को एक चीज चाहता हूं जो आप सीखें वो ये ये बाउंस आना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए जरा, इसको सीख लीजिए, इसको प्रैक्टिस करना आप लोगों ने। क्या कर रहा हूं मैं, ये उंगली और ये रिस्ट अपनी सेम टाइम पे बजाई, उसको हल्का सा उठाकर आगे रख दी, इसकी कीजिए प्रैक्टिस। फिर धागे की कर लीजिए, जिसमें हम धा यहां से भी बजाते हैं, ये इंडेक्स फिंगर धागे धागे, इसकी कीजिएगा प्रैक्टिस। तो दोनों साइड की एक एक बार प्रैक्टिस कर ली। कॉम्पोजिशन पे आते हैं, देखिए तो हमने इसको चेंज करता रहना है, कॉम्पोजिशन सिर्फ एक जैसी नहीं रहेगी। क्या है ओरिजिनल कॉम्पोजिशन है धा धिट ताता किट ता तिट ताता किट धा धिट ताता घिट ता तिट ताता किट धा तिरकिट ताता तिट ता तिरकिट ताता तिट धा धिट ताता घिट ता तिरकिट ताता धा धिट ताता घिट ता तिरकिट तक तक तिरकिट। सेम कॉम्पोजिशन में हम वैरायटी ला रहे हैं, ठीक है, अलग अलग बोल बजा रहे हैं आप, प्रैक्टिस बहुत अच्छी होगी दोनों हाथों के कॉम्बिनेशन के लिए। तो आपने सेट बना लेते हैं इसके। पहला सेट है धा धिट ताता घिट ता तिट ताता किट। दोबारा एक बार सीख लीजिए। बजाया धा, इंडेक्स फिंगर एच पे और बेस के साथ धा, फिर धी के साथ बेस आगे जा रहा है ट, धा धिट ताता, फिर घी बेस साइड अकेला एंड ट, धा धिट ताता घिट, सेकंड हाफ ता तिट ताता किट। सेकंड सेट लेते हैं जिसमें हम तिरकिट लगाएंगे, तो तिट की जगह तिरकिट कर लेते हैं। धा तिरकिट ताता घिट ता तिरकिट ताता किट। दोबारा से एक बार, धा तिरकिट ताता घिट ता तिरकिट ताता किट। एक और सेट कर लेते हैं जिसमें हम तिरकिट पहले बजाएंगे फर्स्ट हाफ में धा तिट ताता किट घिट सॉरी, एंड सेकंड हाफ में तिरकिट धा तिरकिट ताता किट। ये थर्ड सेट हो गया, धा धिट ताता घिट ता तिरकिट ताता किट। आखिरी फिफ्थ सेट जिसमें हम धा धिट ताता घिट, सेकंड हाफ में ता तिरकिट तक तक तिरकिट। पांच सेट ये आपने मिक्स कर करके बजाने हैं। तो दोबारा से देखते हैं। फर्स्ट सेट धा धिट ताता घिट ता तिट ताता किट धा तिरकिट ताता किट ता तिरकिट ताता किट धा धिट ताता घिट ता तिरकिट ताता धा तिट ताता घिट ता तिरकिट तक तक तिरकिट। मिक्स कर करके बजाएंगे आप। उसके बाद लास्ट में जब अच्छे से आप मास्टर कर लें इनको तो
धा धिट ताता घिट ता तिट ताता किट धा धिट ताता घिट ता तिट ताता किट धा तिरकिट तिरकिट ताता धा धिट ताता घिट ता तिरकिट तक तक तिरकिट धा धिट ताता घिट ता तिरकिट तक तक तिरकिट धा धिट ताता घिट ता धा धिट ताता घिट ता तिरकिट ताता तिट धा धिट ताता घिट ता।
तो इस तरीके से आप इसको प्रैक्टिस कीजिए। कितनी वैरायटी आ गई इसमें, दोनों हाथों का कॉम्बिनेशन कैसे नहीं बनेगा, स्लो बजाकर देखिएगा, इसमें तिट भी है, तिरकट भी है, किट भी है, अलग अलग सारे बोलों को हम तैयार कर रहे हैं साथों में। दोनों हाथों के कॉम्बिनेशन बनाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए, लाइक कर दीजिए प्लीज़। अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। And Anuj Lodhi vlogs check नहीं किया तो क्या कर रहे हैं, जल्दी जाकर चेक कीजिए। Thanks for watching.